gujarat और हिमाचल प्रदेश में जीत के बाद जहाँ भाजपा में जश्न का माहौल है, वहीं एक उलझन भी खड़ी हो गई है। हिमाचल और gujarat में भाजपा को खुलकर वोट करने वाली जनता ने इस बार उसके सामने एक पेच भी फंसा दिया है, जिसका हल निकालना अब पार्टी के लिए टेढ़ी खीर साबित हो गया है। ये पेच दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री को लेकर है।
हालाँकि दोनों ही राज्यों में भाजपा ने मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान चुनाव से पहले ही कर दिया था, लेकिन चुनाव परिणामों ने दोनों ही जगह सारे समीकरण उलझा दिए हैं। हिमाचल में भाजपा प्रचंड बहुमत से सत्ता में लौटी है तो वहाँ मुख्यमंत्री उम्मीदवार प्रेम कुमार धूमल अप्रत्याशित रूप से अपनी सीट गंवा बैठे हैं, जबकि मोदी के गृह राज्य gujarat में भाजपा जैसे तैसे सत्ता में तो लौटी है, लेकिन वहाँ जीत का अंतर काफी कम होने से मुख्यमंत्री विजय रूपानी की कुर्सी दांव पर लग गई है। यही कारण है कि चुनाव परिणाम आते ही दोनों राज्यों में मुख्यमंत्री के चेहरों को लेकर खुशपुसाहट शुरू हो चुकी है। भाजपा ने gujarat में जैसे तैसे जीत कर अपनी लाज तो बचा ली, लेकिन पिछली 22 सालों में पहली बार जिस तरह वो 100 से कम सीटों पर सिमट गई है, उसका ठीकरा मुख्यमंत्री विजय रूपानी के सिर पर फूटना तय माना जा रहा है। खुद पार्टी में अंदर खाने इस बात की चर्चा है कि जो gujarat में जीत मिली है उसमें स्थानीय नेतृत्व से ज्यादा प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे का बड़ा हाथ है, जिन्होंने धुआंधार रैलियां कर भाजपा के हाथ से खिसकती बाजी को वापस अपने हाथों में ले लिया। पाटीदार आंदोलन से ठीक से न निपटने के कारण ही पूर्व मुख्यमंत्री आनंदीबेन पटेल को अपनी कुर्सी गंवानी पड़ी थी। अब उसी आंदोलन की आंच में रूपानी अपने हाथ जला बैठे हैं। ऐसे में पार्टी नेतृत्व का मानना है कि gujarat में भाजपा को प्रधानमंत्री मोदी की तरह ही किसी मजबूत चेहरे को बागडोर सौंपनी होगी, जो पार्टी के गढ़ में उसका झंडा बुलंद कर सके। खुद विजय रूपानी भी अपने भविष्य को लेकर निश्चिंत नहीं दिखाई दे रहे हैं। उनकी बानगी उस समय भी दिखी जब gujarat में जीत दर्ज करने के बाद वो मीडिया से मुखातिब हुए। उस दौरान न उनके चेहरे पर विजयी मुस्कान दिखाई दी, न कोई खास उत्साह। मुख्यमंत्री के नाम पर पूछे गए सवाल पर उन्होंने यह कहकर जवाब दिया कि ये बड़ा मुद्दा नहीं है, पार्टी जिसे जिम्मेदारी सौंपेगी वो स्वीकार कर लिया जाएगा। गौरतलब है कि नरेंद्र मोदी के हटने के बाद से ही gujarat में सीएम का पद भाजपा के लिए बड़ा मुद्दा रहा है। दूसरी ओर हिमाचल प्रदेश में उलझन और बड़ी है, जहां उसे बहुमत तो शानदार मिला, लेकिन उसका कमांडर ही अपनी सीट गंवा बैठा। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा हो गया है कि क्या सीट हारने के बाद भी भाजपा उस चेहरे को मुख्यमंत्री बनाएगी। दूसरी ओर हिमाचल प्रदेश में उलझन और बड़ी है, जहां उसे बहुमत तो शानदार मिला, लेकिन उसका कमांडर ही अपनी सीट गंवा बैठा। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा हो गया है कि क्या सीट हारने के बाद भी भाजपा उस चेहरे को मुख्यमंत्री बनाएगी जिसके नाम पर वो चुनाव में उतरी थी, या फिर किसी दूसरे चेहरे को यह मौका दिया जाएगा। Bureau report, NE1 NEWS.